नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पुनीत और आप देख रहे हैं talk with Puneet YouTube channel. और आज हम बात करने वाले हैं स्वास्थ्य विभाग भर्ती दो हज़ार बीस के बारे में। स्वास्थ्य विभाग के अंदर ए एन एम के पदों पर भर्ती आई हुई है और बहुत बड़ी संख्या में भर्ती है, आठ सौ पैंसठ पदों पर भर्ती है। योग्यता है यहाँ पर सिर्फ बारहवीं पास और एज लिमिट अट्ठारह से चालीस साल है। तो ये एक बहुत बड़ी वैकेंसी है ए एन एम के पदों पर नेशनल हेल्थ मिशन के अंदर। तो फ्रेंड, इसी के बारे में आज मैं आपको दूंगा complete information step by step, साथ ही आपको दिखाऊंगा नेशनल हेल्थ मिशन के द्वारा जारी किया गया ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी, ताकि आप समझ सकें इसकी पूरी जानकारी को और भर सकें इस फॉर्म को। तो फ्रेंड, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितनी भी गवर्नमेंट जॉब की अपडेट्स होती हैं और उससे रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन होता है तो हम आप तक वो नोटिफिकेशन को लाते हैं और आपको उसके बारे में कंप्लीट जानकारी देते हैं, ताकि आपको एक बेहतरीन गवर्नमेंट जॉब मिल सके। तो बिना किसी देरी के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। तो आइए चलिए शुरू करते हैं इस वैकेंसी को। तो फ्रेंड, इस वीडियो को शुरू करने से पहले यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि फ्रेंड, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसके बारे में पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा, ठीक है, ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी को समझ में आ जाए और आप इसके लिए ईजिली अप्लाई कर सकें। तो आपको पूरा डिटेल में समझाया हुआ है, तो इसको स्किप मत कीजिएगा। तो फ्रेंड, बेसिकली यहाँ पर आप देख सकते हैं हम बात कर रहे हैं बिहार स्टेट हेल्थ सोसाइटी, यानी कि बिहार स्वास्थ्य विभाग ने ए एन एम की नोटिफिकेशन को जारी किया है और ए एन एम के पदों पर भर्ती होने वाली है। तो Talk With Punit चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितनी भी गवर्नमेंट जॉब की अपडेट्स होगी ना, उस सभी के नोटिफिकेशन आपको इसलिए मिलता रहेगा, ठीक है। जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। तो फ्रेंड, बेसिकली यहाँ पर देखें तो जनरल ओ बी सी के लिए पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा, वहीं S C S T physical handicap के लिए ढाई सौ रुपये का, और ऑल कैटेगरी फीमेल यानी कि फीमेल चाहे किसी भी कैटेगरी को हो उनको यहाँ पर ढाई सौ रुपये का फ़ीस पेमेंट करना होगा, ठीक है। तो फीमेल के लिए सबसे अच्छा अवसर है कि उनको यहाँ पे कम चार्ज लगेगा, कम फीस लगेगा। डेट की बात करें तो फॉर्म की शुरुआत नौ मार्च दो हज़ार बीस से होगी, ठीक है। नौ मार्च के बाद आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको इसका नोटिफिकेशन दे दिया है, ठीक है, पूरी जानकारी समझा दी है। और लास्ट डेट तीस मार्च दो हज़ार बीस है। तीस मार्च तक आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं और फ़ी पेमेंट करने की भी लास्ट डेट तीस मार्च दो हज़ार बीस रहेगी। सिलेक्शन आपका एग्ज़ाम के बेस पर होगा, तो इसका एडमिट कार्ड और एग्ज़ाम डेट अभी नोटिफाई नहीं है। जब ये डेट्स आएंगे तो हम आपको इसका नोटिफिकेशन दे देंगे। साथ ही एग्ज़ाम के बारे में भी आपको इसका सिलेबस और लास्ट ईयर्स के पेपर्स, साथ ही इससे रिलेटेड बुक्स, वो सारा ही कुछ आपको अवेलेबल कर दूंगा, सारा कुछ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा। जैसे ही वैकेंसी शुरुआत हो जाएगी नाइन मार्च के बाद, आपको इसका सिलेबस भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा और आपको बुक्स भी गाइडेंस कर दूंगा और इसके लास्ट ईयर्स के पेपर्स भी मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा। सारा कुछ आपको मिलेगा। बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं ए एन एम के बारे में सिलेबस और पेपर्स वगैरह डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाएगा, ठीक है।
तो फ्रेंड आगे कंटिन्यू करें तो जॉब लोकेशन यहाँ पर बिहार होगा और एज लिमिट जैसा कि मैंने बताया था अट्ठारह से लेकर के चालीस साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। साथ ही कुछ अपर एज वाले कैंडिडेट्स भी इस फॉर्म को भर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैक्सिमम एज लिमिट जो मेल के लिए है वो है सैंतीस साल और फीमेल के लिए चालीस साल है। ये एक जनवरी दो हज़ार बीस की गणना के अनुसार है, ठीक है। और अधिक जानकारी के लिए देखिए एज में इलेक्शन दिया हुआ है कुछ कैंडिडेट्स के लिए अपर एज लिमिट का, तो उसके लिए आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन को एक बार देखना होगा, जो कि आगे हम देखेंगे। बात करें नंबर ऑफ पोस्ट की तो यहाँ पर टोटल आठ सौ पैंसठ पदों पर भर्ती है ए एन एम की। आगे बढ़ें तो अगर हम बात करें वैकेंसी के डिटेल्स की तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए ए एन एम के पदों पर भर्ती होगी। और अगर हम कैटेगरी वाइज आएँ तो यहाँ पे देखिए जनरल में मेल के लिए दो सौ पच्चीस सीटें हैं और फीमेल के लिए एक सौ बाईस सीटें हैं जनरल कैटेगरी वालों के लिए। वहीं बात करें एम बी सी की तो मेल की सत्तानवे वैकेंसी है और फीमेल की अट्ठावन वैकेंसी है। और बी सी की बात करें तो यहाँ पर मेल की उनसठ और फीमेल की पैंतीस वैकेंसी है। एस सी कैटेगरी की बात करें तो एस सी में मेल के लिए छियासी वैकेंसी है और फीमेल की बावन वैकेंसी है। और एस टी के अंदर नौ सीटें हैं और डब्ल्यू बी सी में उनतीस सीटें हैं। और उसके अलावा ई डब्ल्यू एस में यहाँ पे देखिए इकसठ सीटें हैं और फीमेल के लिए पच्चीस सीटें हैं। टोटल जो यहाँ पर जो हमारा सैलरी वो ये हो जाएगा पोस्ट, वो देखिए आठ सौ पैंसठ पदों पर भर्ती है, तो बहुत बड़ी वैकेंसी है ए एन एम के पदों पर, ठीक है। तो मैं आपसे एक यहाँ पे रिक्वेस्ट करूँगा कि आपके जितने भी फ्रेंड हैं जो भी ए एन एम से रिलेटेड कोर्स कर चुके हैं या फिर जो भी आपके क्लासमेट हैं, बैचमेट हैं या फिर कोई फैमिली मेम्बर हैं, तो उसको ज़रूर ये वीडियो शेयर कीजिएगा फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर, ताकि वो भी इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सके, क्योंकि बहुत बड़ी वैकेंसी है, सैलरी भी आपको अच्छा खासा मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। पे स्केल आपको कितना मिलेगा तो एज़ पर इसके जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिया हुआ है उसके ही अकॉर्डिंग आपको उतना सैलरी मिलेगा। तो एक बार जब मैं इस, आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाऊंगा तो वहाँ आप इसके पे स्केल को देख सकते हैं। अब बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन तो यहाँ पे देखिए टेन प्लस टू मांगा हुआ है और diploma in two year in A N M, ठीक है। आपको यहाँ पे डिप्लोमा मांगा हुआ है ए एन एम का, ठीक है। और इसके साथ साथ आपने जो ए एन एम किया है उसका registration in Bihar nursing counselling से होना चाहिए, ठीक है, तभी आप यहाँ पे एलिजिबल माने जाएंगे, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं माने जाएंगे, ठीक है। अधिक जानकारी के लिए आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को विजिट कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं, अभी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। जो भी क्वालिफिकेशन है, एजुकेशन है, एलिजिबिलिटी कैटेगरी और एक्सपीरियंस क्या है, वो सारा कुछ आपको अधिक जानकारी के लिए इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने से पहले ये पूरा वीडियो देखना है, कंप्लीट मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा, ठीक है। उसके बाद जब आपको पूरी जानकारी समझ में आ जाए तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अप्लाई now का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे और तीस मार्च से पहले पहले आपको इस फॉर्म को भरना होगा, ठीक है। अगर कोई भी डाउट है तो मुझे आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा, एक आपको गाइडेंस दे दूंगा, ठीक है, ताकि आप गलत फॉर्म फिलअप ना करें, अपने जो भी आप एग्ज़ाम फीस भरेंगे वो आपका वेस्ट ना जाए, ठीक है। तो पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होने के बाद ही आप इस फॉर्म को भरेंगे।
बात करें मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो रिटन एग्जाम के बेस पे इसका सिलेक्शन होगा, ठीक है। जो भी कैंडिडेट्स जितना अच्छा एग्जाम देंगे उतने ही ज़्यादा चांसेस आपके सिलेक्शन के रहेंगे। तो मैं आपको इसका पूरा एक कंप्लीट सिलेबस प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद जो भी कुछ रेफरेंस में कुछ मैं आपको बुक्स भी गाइडेंस करूंगा, ठीक है। उस बुक्स को आप पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद आपको इस एग्ज़ाम को क्रैक करने में बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो पूरी लगन के साथ आपको इस एग्ज़ाम को क्रैक करना होगा। मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा, ठीक है। जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। मेरे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ जाइएगा। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जब आप जाएंगे तो आपको मेरा टेलीग्राम ग्रुप का भी आपको लिंक मिल जाएगा और साथ ही Facebook Page और आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी किए गए ऑफिशियल नोटिफिकेशन को। अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार के द्वारा जारी किया गया यह ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और इसे ए एन एम की भर्ती के लिए जारी किया गया था, ठीक है। और इस नोटिफिकेशन को मार्च दो हज़ार बीस में रिलीज़ किया गया है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, पूरी करेक्ट इन्फॉर्मेशन है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो बेसिकली वैकेंसी बिहार की है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ए एन एम के पदों पर भर्ती होगी और आठ सौ पैंसठ वैकेंसी है टोटल, ठीक है। सैलरी जो आपको मिलेगी वो ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ मिलेगी। और यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज देख सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया था आठ सौ पैंसठ वैकेंसी है, तो आप यहाँ पे कैटेगरी वाइज सारे चेक कर सकते हैं। जो फीमेल की वैकेंसी है वहाँ पे फीमेल लिखा हुआ है और मेल के लिए ऐसा ही नॉर्मल लिखा हुआ है, ठीक है। तो अनरिजर्व में दो सौ पच्चीस सीटें मेल के लिए हैं और फीमेल के लिए एक सौ बाईस सीटें हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसको मैं थोड़ा आपको जूम करके डिटेल में दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए साफ साफ क्वालिफिकेशन में मांगा हुआ है diploma two year full time in auxiliary nurse midwifery, यानी ए एन एम में आपका डिप्लोमा चाहिए, ठीक है, दो साल का फुल टाइम, और ये आपका रिकॉग्नाइज होना चाहिए A N M training institute से। और इसका जो रजिस्ट्रेशन होना चाहिए कैंडिडेट्स के द्वारा वो आपका बिहार नर्स रजिस्ट्रेशन काउंसिल के द्वारा आपका ये रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप इस कैटेगरी में आ रहे हैं, अगर आपने की क्वालिफिकेशन मैच कर रही है सेम, तो आप इसके लिए अप्लाई करेंगे, अदरवाइज़ आप अप्लाई नहीं करेंगे। जिस कैंडिडेट्स को डाउट हो वो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा, सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फॉर्म को फिलअप नहीं करना है जब तक आपको श्योरिटी ना हो, ठीक है। नीचे आएंगे तो थोड़े आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट जो है इसका state health society Bihar dot O R G के होम पेज पे जाकर के आपको ये पूरा नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं, आपको वहाँ पे भी मिल जाएगा। बात करें यहाँ पे नीचे आए तो यहाँ पे देखिए इसकी डेट्स बताई हुई हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की जो प्रारंभिक तिथि होगी वो नौ मार्च दो हज़ार बीस से दस बजे सुबह से इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा, ठीक है। और आवेदन शुल्क भुगतान भी आप नौ मार्च से कर सकेंगे दस बजे से। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, तीस मार्च दो हज़ार बीस है शाम के छः बजे तक। और एप्लीकेशन फ़ी भरने की जो लास्ट डेट तीस मार्च दो हज़ार बीस है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके कार्यपालक निदेशक ने इसको वेरीफाई किया है, साइन आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये आपका पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन था।
बिहार के अंदर ए एन एम की वैकेंसी के बारे में। तो अगर जिस भी कैंडिडेट को कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा, सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। साथ ही इसका एक और, जैसा कि मैंने बताया नौ मार्च अभी काफ़ी दूर है, तो एक कंप्लीट नोटिफिकेशन और आएगा तो वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो अगर कोई भी कैंडिडेट्स को डाउट हो तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही फ्रेंड यहाँ पे एक जानकारी और देना चाहूँगा, जब इस फॉर्म की शुरुआत हो जाएगी नौ मार्च दो हज़ार बीस से, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मैं इसके बुक्स, कुछ रेफरेंस, कुछ बुक्स भी डालूंगा और आपको इसका सिलेबस का एक नया वीडियो अपलोड करूंगा, ठीक है। आपको उसका सिलेबस मिल जाएगा, ऑफिशियल सिलेबस होगा, ठीक है, सिलेबस मिल जाएगा। लास्ट इसके पेपर्स भी आपको मैं अपलोड कर दूंगा, वो सारे ही चीज़ें आपको, मटेरियल आपको यहाँ पे मिल जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो फ्रेंड्स चैनल चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि सारा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए अपडेट के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।